इस मंदिर में दर्शन के लिए भक्त काफी दूर दूर से आते हैं और अपनी मनोकाम नाम की पूर्ती के लिए प्रार्थना करते हैं वहीं इस मंदिर में आने का चमतकार भी देखने को मिलते हैं इस मंदिर में चेचक रोग वाले व्यक्ति को जल्दी आराम मिलता है नम्सका आने वाले सभी भक्तों की मनुकामनाय माता पूरी करती है इस मंदिर में दर्शन के लिए मुंबई और लखनव के अलावा काफी दूर दूर से लोग निरंतर आते हैं माननेता है कि इस मंदिर में चेचक रोग वाले व्यक्ति को जल्दी आराम मिलता है वहीं इस मंदिर में पेल और हलुआ चने का भोव लगाया जाता है, मंदिर के पुजारी प्रेम शंकर गुपता ने बताया कि वह लगभग 30 साल से इस मंदिर की देखभाल कर रहे हैं, यह मंदिर 84 घंटा मंदिर के नाम से दूर दूर तक प्रसिद है, वहीं इस मंदिर में सभी देवी देवताओ की मूर्तिया स्थापित है, मंदिर में मुख्य रूप से शीतला माता और संतोशी माता की मूर्तिया स्थापित है, जो काफी प्राचीन है, इस मंदिर में दर्शन के लिए भक्त काफी दूर दूर से आते हैं, और अपनी मनोकाम नाम की पूर्ती के लिए प्रार्थना करते हैं वहीं इस मंदिर में आने का चमतकार भी देखने को मिलते हैं मंदिर में बजाए जाते हैं 84 घंटा पुजारी प्रेम शंकर गुपता ने बताया कि इस मंदिर में 84 घंटा मौजूद है जो पूजा के दोरां बजाए जाते हैं वहीं इस मंदिर में 84 घंटों की आवश्यक् क्योंकि सभी लोग इस मंदिर को दूर दूर तक प्रसिद करना चाहते थे इसके बाद इसमें 84 घंटे लगका दिये गए जिसके बाद इस मंदिर का नाम 84 घंटे तक भी रखा गया दर्शन के लिए मुंबई तक के लोग आते हैं मंदिर के पुजारी ने बताया कि इस मंदिर की बहुत ही माननिता है इसमें स्थापित शीतला माता की बासोडा अश्टमी को पुजा अर्चना की जाती है और नवरात्रों में यहां भक्तों का ताता लगा रहता है वहीं इस मंदिर में दर्शन के लिए मुंबई और लखनों के अलावा काफी दूर दूर से लोग निर तर आते हैं